STEFANS LAW कर रहे हो? पढ़ के देखो, छेती छेती करो। मैं कल वाला लेक्चर दोबारा रिवाइज करवा रहा हूँ आज, अगर आपको नहीं समझ आया तो लगा लो। क्विक रिवीजन करवाऊंगा कल वाले लेक्चर की, ठीक है, क्योंकि ऑनलाइन वाले बच्चों ने नहीं किया था। तो हम कर रहे थे कल वाले लेक्चर में, मैंने स्टार्ट करवाया था बच्चों, सबसे पहला लॉ कौन सा था? हाँ जी, किरचॉफ्स। अब आपने ज़्यादा रिस्पॉन्स करना है क्योंकि आप लोग कर चुके हो ये KIRCHOFFS LAW, आपकी रिवीजन हो जाएगी आज। हाँ जी, ऑनलाइन वाले बच्चों आवाज़ आ रही है? Yes Tejas, Okay okay बच्चों, ठीक है।
Yes sir.
तो हम स्टार्ट कर रहे हैं KIRCHOFFS LAW, जो कल के टॉपिक थे बच्चों, दोबारा एक बार रिपीट करवा रहा हूँ। किरचॉफ लॉ कहता है, आपको पता है जो ब्लैक बॉडी है, कोई भी ब्लैक बॉडी बहुत अच्छी अब्जॉर्बर होती है, वो सारी की सारी रेडिएशन को क्या कर जाती है, अब्जॉर्ब कर जाती है, ठीक है। अगर हम उसका टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो क्या होगा, जितनी रेडिएशन उसने अब्जॉर्ब की है उतनी रेडिएशन वो क्या करेगा, एमिट करेगा। अगर हमने ब्लैक बॉडी का टेम्परेचर क्या कर दिया, यानी किरचॉफ कहता है जो बॉडी जितनी रेडिएशन ऑब्जॉर्ब करती है उतनी रेडिएशन एमिट करती है, ठीक है, दोनों की रेशियो कांस्टेंट रहती है। यानी emission power is directly proportional to absorption power, यानी ई अपॉन ए क्या होती है, रेशियो कांस्टेंट होती है। किरचॉफ लॉ कहता है, कहता है जो ये ई अपॉन ए, ई होती है अमिसिव पावर, क्या होती है ये Emissive power. और ए क्या होती है? एब्जॉर्प्शन पावर। अब कहता है जो emission, emissive power over absorption power की जो रेशियो होती है वो क्या रहती है? कांस्टेंट। और किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर emissive power to the absorptive power is equal to emissive power of black body at that temperature. This is called KIRCHOFF'S LAW. बच्चों कोई डाउट है KIRCHOFF'S LAW में? ठीक यहां तक। अब इसके अंदर बच्चों मैं एक चीज और बता दूं आपको, E upon A is equal to E black body, इसमें E upon E B B is equal to A। ये अमिसिव पावर किसकी है? Emissive, Oh very good, emissive power of ordinary body या नॉर्मल बॉडी।
Normal body.
और ये वाली ई बी बी क्या है बच्चों? Emissive power of black body. इन दोनों की रेशियो को एक नया नाम देते हैं, क्या देते हैं? स्मॉल ई। स्मॉल ई क्या होती है? इसको बोलते हैं emissivity. This is called emissivity. तो E is equal to A हो गया बच्चों। अब <coughs> ब्लैक बॉडी, बॉडी के लिए A is equal to 1 होता है बच्चों, बोलो ब्लैक बॉडी के लिए A is equal to 1, तो E भी क्या हो जाएगा? 1 हो जाएगा। ये फटाफट आप KIRCHOFF'S LAW लिख लो। जा जो ऑनलाइन वाले बच्चे हैं, थोड़ा सा मुझे ये मैंने ल-, टॉपिक कल करवा दिया था इसलिए रिवीजन हो रही है, आप इसके स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में लिख लेना। इसकी स्टेटमेंट लिखनी है KIRCHOFF LAW की, जो आप स्टेटमेंट लिख सकते हो ऑनलाइन वाले बच्चों। स्टेटमेंट, अ, स्टेटमेंट मैं बोल रहा हूं, स्टेटमेंट क्या है? According to this law at a given temperature, according to this law at a given temperature, ratio of emission power to the absorption power, ratio of emission power to the absorption power of an ordinary body is equal to the, of an ordinary body is equal to the emission power of, is equal to the emission power of black body at that particular temperature. This is the statement of Kirchhoff law. Yes बच्चों, किरचॉफ लॉ आप लोगों को क्लियर हो गया। किरचॉफ लॉ क्या कहता है? किरचॉफ कहता है कोई भी बॉडी जितनी अच्छी एब्जॉर्ब, अ, रेडिएशन को एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब करती है उतनी ज्यादा वो रेडिएशन को अमिट करती है। यानी ratio of emissive power to the absorptive power is equal to क्या रहती है बच्चों? कांस्टेंट रहती है। ये किसने कहा था? किरचॉफ ने कहा था। इसके बाद जब ratio of emissive power to the absorptive power constant रहती है तो ये कांस्टेंट किसके इक्वल होती है? ब्लैक बॉडी की किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर। तो E upon A is equal to E B B, E B B नीचे आ गया, ए ऊपर आ गया, E upon E B B. E क्या है? Emissive power of ordinary body. E B B क्या है? Emissive power of a black body. E emissive power of normal body to the emissive power of black body को एक नया नाम देते हैं एमिसिविटी। तो ई किसके इक्वल आ गया? ए के। ब्लैक बॉडी के लिए ए वन होता है तो E is equal to A is equal to one. कोई डाउट है यहां तक? अब अगला ला करते हैं बच्चों। आज मैंने आपको किरचॉफ करवाना है, स्टीफन करवाना है, newton करवाना है, वीन करवाना है, चार ला खत्म करने हैं मैंने आपको। दूसरा लॉ है स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ। बच्चों स्टीफन बोल्ट्जमैन क्या कहता है? कोई ब्लैक बॉडी है, कहता जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो ब्लैक बॉडी क्या छोड़ेगी? रेडिएशन क्या करेगी? अमिट करेगी।
Emit.
अब स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ कहता है जब ये ब्लैक बॉडी की एमिसिव पावर होगी वो किसके प्रोपोर्शनल होगी? टेम्परेचर की पावर फोर के प्रोपोर्शनल होगी। जितना आप टेम्परेचर बढ़ाओगे उतनी रेडिएशन <coughs> सॉरी उतनी वो ज्यादा रेडिएशन अमिट करेगा। ठीक है, तो प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाकर क्या लगा लेते हैं? सिग्मा। सिग्मा क्या होता है? स्टीफन्स कांस्टेंट होता है। आधा कप ले अगर और भी इससे, ठीक है। और सिग्मा की वैल्यू क्या होती है बच्चों? इसकी यूनिट क्या होती है? वॉट पर मीटर स्क्वायर केल्विन की पावर फोर। क्योंकि एमिसिव पावर की होती है वॉट पर मीटर स्क्वायर, टेम्परेचर नीचे चला जाएगा तो वॉट मीटर स्क्वायर केल्विन की पावर फोर हो जाएगी। इसको मैं अप्रोक्सीमेटली बच्चों सिक्स भी यूज कर सकता हूं। कोई डाउट है यहां तक बच्चों? अब देखो इसके स्टेप्स देखते जाना जो मैं आप आगे आपको न्यूमेरिकल्स के लिए करवा रहा हूं इसके स्टेप्स। अब देखो हमारे पास, तुम्हें पता है ई बी बी किसके इक्वल था?
E upon
E upon small E के बराबर था। देख लो, अभी मैंने आपको लिखवाया है किरचॉफ में। तो कैपिटल ई किसके इक्वल आ गया? ई सिग्मा टी की पावर फोर आ गया। यहाँ तक देख लो, कोई डाउट है बच्चों? ई एमिसिव पावर क्या होती थी आपको याद है? Q by area into time होती थी। ये पूरा लॉ है, डेरिवेशन बोर्ड के पेपरों में आती है, थ्री मार्क्स की, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बच्चों D Q by D T is equal to E A sigma T की पावर फोर आ गया। कोई डाउट है यहाँ तक? इसको बोलते हैं बच्चों rate of emission, this is called rate of emission. इसको आप ऐसे डिनोट कर लो, पैर में ई लिख के, यहाँ पर ई है तो रेट ऑफ एमिशन। सिमिलरली बच्चों हमारे पास होता है रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन, वो क्या हो जाएगा, ई की जगह क्या लिख लेंगे, ए लिख लेंगे, बस यही। अब अगर बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाया, अब बच्चों रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन के लिए सराउंडिंग का टेम्परेचर होता है, रेट ऑफ एमिशन के लिए बॉडी का टेम्परेचर होता है। रेट ऑफ एमिशन के लिए बॉडी का टेम्परेचर, रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन के लिए सराउंडिंग का टेम्परेचर। अगर बॉडी का टेम्परेचर सराउंडिंग के टेम्परेचर से ज्यादा हो तो क्या होगा, बॉडी रेडिएशन छोड़ेगी या एब्जॉर्ब करेगी? छोड़ेगी, तो एमिशन ज्यादा होगा एब्जॉर्प्शन से, तो नेट हीट लॉस कितना होगा, इसको बोलते हैं नेट हीट लॉस कितना होगा बच्चों, रेट ऑफ एमिशन में से क्या माइनस कर देंगे, Rate of Rate of absorption minus कर देंगे।
yes. Absorption. Rate of absorption.
मैं यहाँ से थोड़ा सा ऊपर से ये रब कर रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो साथ के साथ, चाहे नोट करना है फटाफट नोट कर लो, क्योंकि ये ना कल मैंने करवा दिया था, कल ये टेक्निकली यहाँ पर जो टेबलेट है वो ख़राब हो गई थी, तो आज मैं थोड़ा सा फास्ट इसलिए करवा रहा हूँ ताकि ऑफलाइन वाले बच्चों का लॉस ना हो, उनको भी वो इतनी दूर से आए हैं तो वो नया टॉपिक भी कर लें और तुम्हारा पुराना भी रिपीट हो जाए। नेट हीट लॉस कितना होगा बच्चों, D Q upon D T क्या है, ई ए सिग्मा टी की power four. D Q upon D T क्या है बच्चों, A A sigma T naught की पावर फोर। अब बच्चों तुम्हें पता है E is equal to A is equal to one होता है, ये तो आपको पता ही है, दोनों बराबर होते हैं, वन अब आप कंसीडर ना करो, क्योंकि जितना किरचॉफ लॉ ये कहता है जो बॉडी जितना एब्जॉर्ब अच्छा एब्जॉर्बर है वो उतना अच्छा अमीटर भी होगा, यानी E is equal to A के बराबर होगा। ठीक बच्चों यहाँ तक? तो फिर मैं ये वैल्यूज यहाँ पर पुट करता हूँ इसके अंदर।
इसके अंदर मैं ये वैल्यू पुट कर रहा हूं, E as it is, A as it is, sigma as it is, T की पावर फोर, टी नॉट की पावर फोर। मैंने इस ए की जगह <laughs> ई पुट कर लिया और उसको मैंने बाहर निकाल लिया। यहां तक देख लो बच्चों, कोई डाउट तो नहीं है आपको? ये मेरा नेट हीट लॉस आ गया। हीट लॉस कितनी हुई? अगर बॉडी का टेम्परेचर सराउंडिंग के टेम्परेचर से ज्यादा है तो बॉडी हीट छोड़ेगी, तो नेट हीट लॉस कितना होगा? ई ए सिग्मा टी की पावर फोर माइनस टी नॉट की power four. What is T? T is the temperature of body. What is T naught?
Body.
Temperature of surrounding. अब बच्चों इसके बाद आपने ना लोअर क्लास में ये पढ़ा होगा Q is equal to M S delta T। ये देखो किसी ने पढ़ा है? ये नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा Q is equal to M S delta T। जब किसी बॉडी को का टेम्परेचर चेंज करेंगे तो वो हीट होगी ना, तो हीट का फॉर्मूला होता है Q is equal to M S delta T। मैंने अभी आपको ये टॉपिक करवाना है, कैलोरीमेट्री में होएगा। तो मैं Q की जगह बच्चों यहां पर पुट कर रहा हूं M S delta T, delta T की जगह D T by D small T is equal to E A sigma T power four minus T naught की पावर फोर। यहां पर मैं ना माइनस यूज कर रहा हूं क्योंकि बॉडी हीट लॉस कर रही है। यहां देखो नेट हीट लॉस है, बॉडी हीट लॉस कर रही है तो मैंने माइनस लिख दिया। कोई डाउट है यहां तक बच्चों? यस, ऑनलाइन वाले बच्चों
No sir.
रब कर रहा हूं मैं इसको। मेरे पास net heat loss M S D T upon small D T is equal to क्या आ गया? ई ए सिग्मा टी की पावर फोर टी नॉट की पावर फोर। अब बच्चों इसके अंदर minus D T upon D small T is equal to E A sigma M S T की पावर फोर माइनस टी नॉट की पावर फोर। यहां तक देखो क्लियर है। इसको पता क्या बोलते हैं? This is called rate of fall of temperature. ये टेम्परेचर ऑफ बॉडी, ये टेम्परेचर ऑफ सराउंडिंग, सराउंडिंग बहुत rate for fall of temperature. इसका मतलब बच्चों क्या है, जब किसी बॉडी का, ब्लैक बॉडी को टेम्परेचर बढ़ाया तो वो रेडिएशन छोड़ेगा, रेडिएशन छोड़ेगा तो हीट लॉस होगा, वो हीट लॉस भी मैंने निकाल दिया। अगर हीट लॉस होगा तो बॉडी का टेम्परेचर कम होगा ना, तो वो मैंने टेम्परेचर लॉस भी निकाल दिया, कितना टेम्परेचर फॉल होगा वो भी मैंने निकाल दिया है। यहाँ तक कोई डाउट है? आपको न्यूमेरिकल में हीट लॉस पूछ सकता है, न्यूमेरिकल में आपको उसका टेम्परेचर फॉल पूछ सकता है, इसके बाद एक दो चीजें और भी पूछ सकता है, वो भी बात करते हैं हम। Minus D T upon D small T, इसको यस बच्चों, इसके अंदर देखो, इसमें हमारे पास ई, इसको बस आप स्क्वायर ब्रैकेट में लिख लो, ये आपका STEFANS LAW का पूरा आर्टिकल हो गया। आगे मैं करवा रहा हूं आपको NEWTONS LAW OF COOLING. अगला आर्टिकल है बच्चों NEWTONS LAW OF COOLING. देखो NEWTONS LAW OF COOLING क्या कहता है, कहता है अगर ये बॉडी का टेम्परेचर है, ये सराउंडिंग का टेम्परेचर है, अगर बॉडी के टेम्परेचर में और सराउंडिंग के टेम्परेचर में बहुत कम डिफरेंस हो, कम डिफरेंस का मतलब क्या, अगर मैं मान लूं बॉडी का टेम्परेचर, सराउंडिंग का टेम्परेचर 28 सेंटीग्रेड है, बॉडी का टेम्परेचर 29 सेंटीग्रेड है, कितने का फर्क है, 1 डिग्री का। अगर बॉडी और सराउंडिंग के टेम्परेचर में बहुत कम डिफरेंस हो तो हम कौन सा लॉ लगाएंगे, NEWTONS LAW OF COOLING. यानी कहने का मतलब बॉडी का टेम्परेचर सराउंडिंग के टेम्परेचर से थोड़ा प्लस है। यस बच्चों, क्लियर है? तो यही वैल्यू मैं इसके अंदर पुट कर रहा हूं, minus D T by D small T E A sigma M S, T की जगह मैंने क्या पुट कर दिया बच्चों, T naught plus delta T की पावर फोर माइनस टी नॉट की पावर फोर। कोई डाउट है यहां तक? Minus D T by small T E A sigma M S, यहां से कॉमन क्या निकलेगा, टी नॉट की पावर फोर कॉमन निकल जाएगा, अंदर क्या रह गया, one plus delta T by T naught की पावर फोर माइनस वन। अब आगे देखो, minus D T by D T E A sigma M S T naught की पावर फोर, ये पावर कहाँ आ जाती है बच्चों, आगे आ जाती है, माइनस वन, ये प्लस वन से माइनस वन कट गया। आगे बोलो, इसके अंदर तुम्हारा रिवाइज हो गया होगा कल वाला, ये अगर आपको टफ लग रहा होगा, समझ आया अब कुछ कि नहीं?
आगे देखो बच्चों, minus D T by D T E A sigma T naught की power four M S four delta T by T naught, तो ये आ गया E A sigma T naught की पावर थ्री एम एस, साथ में क्या आ गया डेल्टा टी इंटू फोर। देख लो यहाँ तक कोई डाउट है? इस सारे को बोलते हैं के, सारे को क्या बोलते हैं? के डेल्टा टी। हम्म डेरिवेशन ये शॉर्टकट से की है मैंने, बुक में तो टफ है आई थिंक, ये बिल्कुल इजी से की है। टेम्परेचर बॉडी का T naught plus delta T की है और कुछ भी नहीं किया। जशन सिट प्रॉपरली, यहाँ तक क्लियर? यहाँ तक। अब बच्चों क्वेश्चन के अंदर कई बार ये पूछ लेता है कि अगर मैंने बॉडी का किसी का टेम्परेचर बढ़ाया तो उससे हीट रेडिएशन बाहर निकल रही है, तो बॉडी का हीट लॉस हो रहा है? यस बोलो जल्दी। बॉडी अगर, बॉडी अगर हीट लॉस कर रही है तो बॉडी का टेम्परेचर कम होगा, बोलो।
Yes.
अगर हमने एक कंटेनर के अंदर पानी को गर्म किया, गर्म करने के बाद उससे हीट बाहर निकलेगी, उसका हीट लॉस होगा, बॉडी हीट छोड़ेगी, कुछ देर बाद बॉडी का टेम्परेचर क्या होने लग जाएगा, वाटर का टेम्परेचर कम होने लग जाएगा। होते होते एक टाइम ऐसा आएगा जब पानी बिल्कुल ठंडा हो जाएगा, यानी एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर के बराबर हो जाएगा। तो उस पानी को ठंडा होने के लिए कितना टाइम लगेगा ये कैलकुलेट करना भी आ जाता है पेपर में। तो अब हमने क्या कैलकुलेट करना है, ये तो मैंने फॉल ऑफ टेम्परेचर पता कर लिया, अभी कितनी देर में कितना टेम्परेचर कम होगा, ये rate of fall of temperature पता किया है। अब टाइम देखते हैं कितना टाइम लगेगा या फाइनल टेम्परेचर कितना होगा, कितने टाइम में कितना फाइनल टेम्परेचर होगा। अगर मैंने वो वैल्यू कैलकुलेट करनी है, उसके दो मेथड है, एक तो शॉर्टकट है, एक बुक वाला मेथड है। हम बुक वाला मेथड बोर्ड के लिए करेंगे, शॉर्टकट हम न्यूमेरिकल के लिए करेंगे। सबसे पहले तो लिखेंगे टाइम टेकन फॉर कूलिंग। कोई बॉडी अगर कूल हो रही है तो उसको कितना टाइम लगता है कूल होने के लिए। अभी हमने फॉर्मूला किया बच्चों, ये के डेल्टा टी क्या होता था, टी माइनस टी नॉट। मैं रब कर रहा हूं पूरे को। अभी मैंने किया बच्चों ये चीज टी माइनस टी नॉट। अब सेम कैटेगरी के लोग एक तरफ रख लो, सेम कैटेगरी के कौन कौन से हैं, सेम कैटेगरी के लोग कौन कौन से हैं? Temperature upon temperature is equal to K into D T. Take integration on both side. आपको कैसे पता लगा यहाँ इंटीग्रेशन लेनी है? जहां पर डी टी आ जाए वहां पर इंटीग्रेशन लेनी ही पड़ती है, ठीक है। मान लो बॉडी का इनिशियल टेम्परेचर टी वन था, फाइनल टेम्परेचर कम होते होते बॉडी का टेम्परेचर कितना हो गया? टी टू हो गया। तुम्हें पता है बच्चों वन अपॉन एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है? Log x. अच्छा dt की इंटीग्रेशन क्या होती है? टी, अकेला टी। तो ये वन अपॉन एक्स की फॉर्म में ही है, तो इसकी इंटीग्रेशन क्या होगी? Log T minus T naught, temperature T one से टी टू, के इसकी integration T, log yes T की जगह T two minus naught minus log T one minus T naught is equal to K T. यहां तक कोई डाउट है बच्चों? लॉग ए माइनस बी क्या होता है? लॉग ए अपॉन बी, ये आपने मैथ में किया होगा, is equal to K T. अब इसको मैं क्या कर रहा हूं, देखो ध्यान से, यहां पर लॉग उधर जाकर बच्चों क्या बन जाता है पता तुम्हें? लॉग उधर जाकर क्या बन जाता है? एक्सपोनेंशियल। तो T two minus T naught is equal to T one minus T naught E की पावर माइनस के टी। तो T two is equal to T naught T one minus T naught E की पावर माइनस के टी। ये आ गया। कोई डाउट है? ऑनलाइन वालों आप इसको नोट कर लो, एक बार दोबारा रिवाइज करना तो आपको समझ आ जाएगा। थोड़ी सी डेरिवेशन फास्ट करवाई है मैंने।
Okay sir.
ये फाइनल टेम्परेचर आया बॉडी का, ये टाइम टेकन आया, ये टी वन इनिशियल टेम्परेचर आया बॉडी का, टी नॉट सराउंडिंग का टेम्परेचर आया, ठीक है। अब जो न्यूमेरिकल करोगे बच्चों आप, अगर फाइनल टेम्परेचर पता करना है, न्यूमेरिकल आप इस मेथड से करोगे तो कभी सॉल्व नहीं कर पाओगे, आपको टफ लगेंगे। क्यों टफ लगेंगे? <coughs> क्योंकि यहां पर एक्सपोनेंशियल टर्म आ गई। एक्सपोनेंशियल टर्म को सॉल्व करना थोड़ा सा टफ होता है, इसलिए मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूं, जस्ट ओनली फॉर न्यूमेरिकल्स। मैं रब कर रहा हूं इसको। मेथड टू न्यूमेरिकल्स के लिए आपने ये याद रखना है, D T upon T K T minus T naught. देखो न्यूमेरिकल्स के लिए क्या याद रखना है आपने बच्चों, डी टी होता है टेम्प, यस बच्चे,
Excuse me sir.
Yes, हेलो, डीटी होता है टेम्परेचर डिफरेंस। मान लो बॉडी का फाइनल टेम्परेचर कितना था टी टू, इनिशियल कितना था T one, upon T is equal to K. ये बॉडी का टेम्परेचर होता है, बॉडी का टेम्परेचर हमें ज्यादातर नहीं दिया होता, तो हमने यहाँ लिखना होता है initial temperature final temperature by two, दोनों का एवरेज लेना है तो बॉडी का टेम्परेचर मान लेंगे। टी नॉट क्या होता है? सराउंडिंग टेम्परेचर। माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर लो तो T one minus T two by T K T one plus T two by two minus T naught. ये फॉर्मूला लर्न कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है फॉर न्यूमेरिकल्स। इसके साथ के न्यूमेरिकल स्टार्ट करते हैं। अब हम सबसे पहला न्यूमेरिकल लिखते हैं बच्चों, आपको टफ लेवल के न्यूमेरिकल बिल्कुल इजी करवा देंगे इस फॉर्मूले की हेल्प से। अगर आप एक्सपोनेंशियल वाला फॉर्मूला यूज करते, बुक में वही यूज किया हुआ है, तो आपको टफ लगते हैं न्यूमेरिकल। इस फॉर्मूले से बहुत इजी हो जाएँगे। करें, फर्स्ट न्यूमेरिकल स्टार्ट करते हैं बच्चों। आपने जस्ट वैल्यूज पुट करनी है इस फॉर्मूले में। एक बात याद रखना, जो रोटेशन मोशन के बाद जितने भी टॉपिक ये हम कर रहे हैं, इसके न्यूमेरिकल करने बहुत इजी हैं। फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट करनी है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। ये फॉर्मूला याद कर लो और सारे बच्चे न्यूमेरिकल सॉल्व करके दिखाओगे मुझे। फॉर्मूला याद कर लो, सभी को फॉर्मूला याद होना चाहिए। के बच्चे कांस्टेंट है, ये हमेशा रेशियो में करेंगे, के हमेशा कटेगा। लिखो question, let us consider a substance which follow Newton's law of cooling. वैसे ये उनके लिए है जो NEWTONS LAW OF COOLING को फॉलो करते हैं। In a surrounding at 20 degree centigrade, if it takes 10 minutes to cool, if it takes 10 minutes to cool, if it takes 10 minutes to cool down from 50 degree centigrade to 40 degree centigrade, then what will be the time taken in cooling 40 degree centigrade to 30 degree centigrade?
कम से कम क्वेश्चन को दो बार पढ़ो, कम से कम क्वेश्चन को दो बार पढ़ो। क्या कह रहा है तो कोई बता सकता है ये मुझे क्वेश्चन में? क्वेश्चन में कोई बता सकता है क्या कह रहा है बच्चों? क्वेश्चन में क्या कह रहा है? सराउंडिंग का टेम्परेचर कितना दिया हुआ है? If it takes ten minute to cool down body, एक बॉडी है दस मिनट में कितनी कूल होती है? अब बच्चों बोलो, दस मिनट में उसका पहले इनिशियल टेम्परेचर कितना था? फिफ्टी, फाइनल कितना हो जाता है? फोर्टी। अगर, अगर द, पहले दस मिनट में टेम्परेचर टी वन फिफ्टी से फोर्टी हो जाता है, तो अगले दस मिनट में या अगले कितने टाइम में टेम्परेचर फोर्टी से थर्टी हो जाएगा। अब आपने ये नहीं देखना कि सर पहले दस मिनट में अगर दस डिग्री कम हो रहा है तो अगले दस मिनट में भी दस डिग्री कम होना चाहिए, ये नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया है rate of fall of temperature is directly proportional to temperature difference. Surrounding के साथ जितना ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस होगा उतना ज्यादा रेट ऑफ कूलिंग होगा। अब पहले तो फिफ्टी था बॉडी का टेम्परेचर, सराउंडिंग का ट्वेंटी, तो डिफरेंस कितना हो गया? थर्टी, तो रेट ऑफ कूलिंग ज्यादा होगा। बाद में बॉडी का टेम्परेचर कितना हो गया? फोर्टी हो गया। अब फोर्टी से थर्टी होना है। अब बॉडी का टेम्परेचर कितना है बच्चे? फोर्टी, सराउंडिंग का कितना है? ट्वेंटी। कितने का डिफरेंस रह गया बॉडी और सराउंडिंग में? ट्वेंटी का। तो rate of fall of temperature change हो जाएगा, कम होगा, पहले ज्यादा था। समझ आया कि नहीं आया? तो आपने ये तरीका नहीं लगाना कि पहले दस मिनट में अगर पचास से चालीस हुआ तो अगले दस मिनट में भी, अ, चालीस से तीस हो जाएगा, ये तरीका नहीं लगाना, ठीक। तो इसको क-, सॉल्व करने का आपको मेथड बताया है, न्यूमेरिकल का फॉर्मूला बताया अभी आपको। बोलो क्या था? T one minus T two by T K T one plus T two by two minus T naught. पहले बताओ बॉडी का टेम्परेचर कितना दिया हुआ है? T one fifty minus forty, time कितना? Ten minute, K as it is, T one कितना है बच्चों?
50 plus 40 by 2, surrounding का टेम्परेचर कितना है? This is your equation 1। ये आपकी इक्वेशन क्या है? 1। अब सेकंड इक्वेशन बनानी है। सराउंडिंग का टेम्परेचर कितना है? 20, सराउंडिंग का तो वही रहेगा। बॉडी का कितना है? टी वन 40, और फाइनल टेम्परेचर बॉडी का कितना है?
Forty. Thirty.
टाइम हमने निकालना है, तो क्या करेंगे? यस, टी वन की जगह क्या पुट करेंगे? 40 minus Upon T Is equal to K, 40 plus 30 by 2 minus 20।
Forty minus thirty. T.
ये मेरी दूसरी इक्वेशन है। अब दोनों को डिवाइड कर दो बच्चों, डिवाइड करके टी की वैल्यू निकाल लो। दोनों को डिवाइड करके <coughs> टी की वैल्यू कैलकुलेट कर लो। यस भाई, दोनों को डिवाइड करके टी की वैल्यू कैलकुलेट कर लो जल्दी से। ये उतार लिया तो मैं इसको रब कर दूं। कितना आया? 23, 50 बाई 3 आ रहा है बच्चों। दोनों को डिवाइड करके सॉल्व करो, मैं रब कर रहा हूं इसको। जब डिवाइड करके सॉल्व करोगे ऑन सॉल्विंग 1 एंड 2, दोनों को डिवाइड कर दो, के से के तो कट जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लोगे तो टी की वैल्यू आ जाएगी 50 by 3 minute. This is your answer. एक और,
सर पॉइंट्स में लिख सकते हैं।
हाँ वो आपकी विषय है। एक और question, an object cools 60 degree centigrade to 50 degree centigrade in 10 minutes, 50 to 42 degree centigrade in next 10 minutes, then what will be final temperature after next 10 minutes, assuming that it follow Newton law of cooling.
सराउंडिंग का टेम्परेचर क्या है वही तो पता करना है। Then what will be the final temperature? नहीं, सराउंडिंग का टेम्परेचर दिया नहीं हुआ। हाँ, वो भी निकालना पड़ेगा। क्वेश्चन देखो क्या है बच्चों, an object cools 60 to 50 in 10 minute. पहले देखो टाइम कितना दिया हुआ है, 10। टी वन कितना दिया हुआ है, 60। टी टू कितना दिया हुआ है, 50। फॉर्मूला क्या होता था बोलो, T one minus T two by T is equal to K. T one कितना है, 60 माइनस 50 बाई 10 के 60 प्लस 50 बाई 2। सराउंडिंग का नहीं पता, उसको मान लिया टी नॉट। ये फर्स्ट इक्वेशन बन गई, फर्स्ट इक्वेशन बन गई बच्चों।
Yes.
अब अगला, अगला पार्ट बात करते हैं। अगले पार्ट में बोलो टेम्परेचर कितना है, टी वन फिफ्टी, टी टू कितना है फोर्टी टू, और टाइम कितना है टेन मिनट। तो क्या लिखेंगे, fifty minus forty two by ten के fifty plus forty two by two surrounding. ये दूसरी इक्वेशन। देखना यहाँ तक कोई डाउट है किसी को, यहाँ तक देख लो कोई डाउट है? नो डाउट, यस। हाँ दिवेश कोई डाउट है? अब देखो आपने क्या करना है, आपने दोनों को डिवाइड कर देना है। इक्वेशन वन और टू को डिवाइड करो, divide equation one and two, divide equation one and two. तो ये, ये कितना आएगा, टेन बाय टेन, ये तो वन ही आ गया ना, है ना। और ये कितना आ गया, एट बाय टेन, है ना, इज इक्वल टू, ये के से के कट गया, ये एक सौ दस ओवर टू कितना होता है, एक सौ दस ओवर टू पचवंजा, fifty five minus T naught upon ए आ गया नाइन्टी टू, है ना, बाई टू कितना आ गया, नाइन्टी फोर्टी सिक्स।
ये आ गया 46 माइनस टी नॉट। ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ये इसको मैं टेन बाई एट ऐसे लिख सकता हूँ। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ten forty minus T naught, eight fifty five minus T naught, ठीक है, फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स। ये टी नॉट की वैल्यू आ गई टेन डिग्री सेंटीग्रेड। देखना बच्चों यहां तक टी नॉट की वैल्यू टेन डिग्री सेंटीग्रेड सभी की आ गई। इसके बाद देखो आगे हमें क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में तो कुछ और भी पूछ रहा है। Then what will be the final temperature after next ten minute, assuming that it follows Newton law of cooling. Final temperature पता करना है बच्चों। बच्चों फाइनल, अब सराउंडिंग का पता लग गया, यस, टाइम पता लग, टेन मिनट दिया हुआ है, फाइनल टेम्परेचर टी टू पता करना है, तो कोई मुझे इनिशियल टेम्परेचर बता सकता है कितना होगा? हाँ, ओ वेरी गुड। जो बॉडी का फाइनल टेम्परेचर था फिफ्टी से फोर्टी टू हो गया, तो ये फोर्टी टू अब बॉडी का क्या है, अगले केस में इनिशियल टेम्परेचर है। तो टी टू निकाल लोगे, अब बोलो टी टू आ जाएगा कि नहीं आएगा?
Yes sir.
करो फिर कैलकुलेट करो जल्दी से। यस बच्चों, इसमें क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें हम, क्या करें हम, हाँ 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 हाँ, फार्मूला क्या था, टी वन कितना है, forty two minus T two by time ten, K as it is, forty two plus T two by two surrounding ten. यहां तक देखना बच्चों, क्लियर है इतना? हाँ,
यस।
मैंने यहां से टी टू निकालना है, टी टू निकालना है। यस, कैसे निकालेंगे कोई बता सकता है टी टू? अब बच्चों के की वैल्यू आप कहोगे के की वैल्यू पता करनी है, क्यों पता करनी है? इसको मान लो इक्वेशन नंबर थर्ड।
फर्स्ट और थर्ड को डिवाइड कर दो, फर्स्ट और थर्ड को डिवाइड कर दो तो के से के कट जाएगा। टी नॉट की तो वैल्यू टेन पता ही है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो टी टू आ जाएगा। डिवाइड फर्स्ट एंड थर्ड, ये आपका काम है, अपने आप करो। और टी टू की वैल्यू निकाल लो। देखो टी टू की वैल्यू 35.6 डिग्री सेंटीग्रेड आ रही है। ये आपका बच्चों STEFANS LAW तक हो गया, यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले लो। कल हमारा एक लॉ रह गया, वीन्स लॉ, इसके बाद हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। आज कंप्लीट हो जाता अगर मैं दोबारा ना करवाता। अब वीन्स लॉ रह गया, वीन्स लॉ कल हो जाएगा और फिर दो दिनों में कैलोरीमेट्री खत्म हो जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लो, यहां तक ही करना है आपने, ठीक है। तुषार, तू बुखार हो गया था? हाँ बुखार हो गया था एक, फिर वह छुट्टियां क्यों ले रहा था? अच्छा।